Friends, good morning, welcome to Fun and LEARN SCHOOL. बच्चों, आज हम पढ़ेंगे हिंदी की क्लास में व्याकरण का टॉपिक संज्ञा। ओके, हमने व्याकरण टॉपिक आगे पढ़े हैं और आज हम संज्ञा पढ़ने वाले हैं। संज्ञा को हिंदी में, इंग्लिश में बोलते हैं नाउन। तो चलो हम पढ़ना स्टार्ट करते हैं। ओके, ध्यान से वीडियो देखना और समझना। बच्चों, हमारा आज का टॉपिक है संज्ञा। संज्ञा किसे कहते हैं? अपने आगे वाली क्लास में पढ़ा होगा। किसी प्राणी, स्थान या वस्तु अथवा भाव के नाम को संज्ञा कहते हैं। किसको बोलते हैं भाई? किसी प्राणी, स्थान, वस्तु अथवा भाव के नाम को हम संज्ञा कहते हैं। संज्ञा कितने प्रकार की होती है? संज्ञा पांच प्रकार की होती है, है ना। व्यक्ति, वस्तु, भाव या स्थान सब करवाते हैं। क्या करवा, ज्ञान करवाती है, उसको संज्ञा का ज्ञान होता है। संज्ञा पांच प्रकार की संज्ञा में कैसे पहचाना जाएंगे कि ये संज्ञा कहलाएगी? तो देखो बच्चों, हम बोलते हैं कि राम विद्यालय जा रहा है, इसमें राम क्या है? संज्ञा है। बोले मेरा नाम नीता है, और दूसरी लड़की बोलती है मेरा नाम नेहा है। तो इसमें नाम है वो क्या है? संज्ञा कहलाती है। किसी प्राणी, मतलब किसी का कुछ होता है कि मुझे यहाँ की हरियाली बहुत अच्छी लग रही है, तो हरियाली मेन टॉपिक, उसको हरियाली क्या कहलाएगी? संज्ञा कहलाएगी। वो किसी स्थान, स्थान मतलब जगह का नाम। क्या तुम दिल्ली में पहली बार आई हो? तो दिल्ली क्या कहलाएगा यहाँ पर? संज्ञा कहलाएगा। तो किसी प्राणी, स्थान, वस्तु अथवा भाव के नाम को संज्ञा कहते हैं। ओके, चलो हम पढ़ते हैं फिर समझते हैं। संज्ञा, संज्ञा एक ऐसा शब्द है जो किसी विशिष्ट वस्तु या चीज़ों के सेट के नाम के रूप में कार्य करता है, जैसे कि जीवित प्राणी, वस्तुएं, स्थान, कार्य, गुण, अस्तित्व की स्थिति या विचार। बोलो, ये संज्ञा की परिभाषा है बच्चों। संज्ञा एक ऐसा शब्द है जो कि, जो किसी विशिष्ट वस्तु या चीज़ों के सेट के नाम के रूप में कार्य करता है, जैसे जीवित प्राणी, वस्तुएं, स्थान, कार्य, गुण, अस्तित्व की स्थिति या विचार। ये सब आने पर हमको क्या कहलाए? संज्ञा कहलाते हैं। जैसे सीता, तो सीता क्या है? सीता क्या है? व्यक्ति, तो ये संज्ञा कहलाए। डिब्बा तो वस्तु है, तो ये संज्ञा कहलाती है। लैपटॉप ये भी वस्तु है। बरेली तो स्थान, और नैनीताल मतलब स्थान है, ये भी संज्ञा कहलाते हैं। देखो आगे हम समझते हैं, एग्जाम्पल है हमारे ये। सीता एक बुरी लड़की है, तो बुरी क्या कहलाया? उसकी हमने खासियत बताई कि बुरी है या अच्छी है, तो ये संज्ञा। बॉक्स पुराना है, तो बॉक्स कैसा है? पुराना है, तो ये क्या संज्ञा कहलाता है। बरेली एक अच्छा शहर है, तो शहर कौन सा है? बरेली है। नैनीताल खूबसूरत शहर है, तो नैनीताल क्या कहलाया? संज्ञा है। तो बच्चों आगे इसी प्रकार दिया गया है। यहाँ हमने सभी छात्रों के लिए हिंदी में संज्ञा की परिभाषा उसके उदाहरण को लिखकर संज्ञा को समझाने की कोशिश की है। उम्मीद है आप समझ चुके होंगे। देखो बच्चों, संज्ञा के प्रकार।
नाउन नाउन संज्ञा को हम इंग्लिश में नाउन बोलते हैं। नाउन पांच प्रकार के होते हैं, जिनके बारे में आज हम बात करेंगे। हमने इनके नीचे लिस्ट बना दी है पांचों प्रकार के नाउन के बारे में उदाहरण सहित समझाएंगे। संज्ञा को पांच भागों में बांटा गया है। पहला भाग है व्यक्तिवाचक संज्ञा, जातिवाचक संज्ञा, समूहवाचक, द्रव्यवाचक और भाववाचक। तो पहला कौन सा है? व्यक्तिवाचक। देखो, पहले व्यक्तिवाचक संज्ञा के बारे में हम समझते हैं। परिभाषा, जिस संज्ञा शब्द से किसी विशेष स्थान, विशेष वस्तु या विशेष व्यक्ति के नाम का पता चलता है, उस संज्ञा शब्द को व्यक्तिवाचक संज्ञा कहते हैं। जिसमें विशेष व्यक्ति का नाम हो, जैसे विशेष व्यक्ति मतलब महात्मा गांधी हो, ऐसे हमारे महापुरुष जवाहरलाल नेहरू हो, अटल बिहारी, इनका नाम दिया गया तो व्यक्तिवाचक में कहलाता है। फिर दूसरा बोला गया है यहाँ पे विशेष विशेष वस्तु। वस्तु में कैसे? आइसक्रीम, जूते, खिलौने, सामान, जो भी वस्तु होती है वो सब व्यक्तिवाचक में आता है। तीसरा बच्चों यहाँ पे स्थान दिया गया। स्थान में क्या क्या है? दिल्ली, आगरा, विद्यालय हो, ये सब कहलाता है। तो ये सब व्यक्तिवाचक संज्ञा में आता है। देखो यहाँ पर उदाहरण दिए गए हैं। स्थान, स्थान में क्या कहते हैं? भारत, दिल्ली, गोवा, अमेरिका, अमृतसर आदि संज्ञा कहलाते हैं। फिर व्यक्ति, महात्मा गांधी, भगत सिंह, सचिन तेंदुलकर, कल्पना चावला। वस्तु कैसे? रामायण, महाभारत, ऋग्वेद, रामचरितमानस, ये आदि वस्तु होती है जो व्यक्तिवाचक में कहलाती है। फिर बच्चों आगे उसी प्रकार दिया गया है, निम्नलिखित वाक्यों में उचित संज्ञा का उदाहरण है। कृष्ण खेल रही है, खेल रहा है सॉरी, गंगा एक लड़की है, दिल्ली भारत की राजधानी है। तो यहाँ पर संज्ञा के बारे में बताया गया है, इसमें संज्ञा क्या हो सकती है? तो कृष्ण नाम है, गंगा और ये दिल्ली, ये सब संज्ञा कहलाते हैं। अब है जातिवाचक संज्ञा। जातिवाचक संज्ञा में जिस शब्द से किसी जाति का संपूर्ण बोध होता है, उसकी पूर्ण श्रेणी को, पूर्ण वर्ग का ज्ञान होता है, उसे संज्ञा शब्द को जातिवाचक संज्ञा कहलाता है। जैसे वस्तु, मोटरसाइकिल, वस्तु में भी क्या मोटरसाइकिल, कार, टीवी, मोबाइल आदि। स्थान में पहाड़, तालाब, गांव, मंदिर आदि। प्राणी में लड़का, लड़की, घोड़ा, शेर आदि। निम्नलिखित वाक्यों में उचित संज्ञा के उदाहरण है। शहर बहुत बड़ा है, जानवर पानी पीता है, पानी बहुत ठंडा है। पानी क्या है पर कितना है? बहुत ठंडा है। जानवर है पर जानवर भी पानी पी रहा है। तो इसमें क्या है? जाति का पता हो रहा है। जाति, शहर बहुत बड़ा है, ये सब जाति का पता लगा रहे हैं। अब आगे बच्चों ये समूहवाचक।
जिस संज्ञा से अनेक वस्तुओं या प्राणियों के समूह का बोध होता है तो समूहवाचक कहते हैं। एक नहीं, एक से अधिक होता है उसको समूह कहते हैं। जैसे क, व्यक्तियों का समूह परिवार, संघ, सेना, ये समूह होता है। वस्तुओं के समूह में गुच्छा, पुंज, ढेर, ये सब समूह का ही हो। बहुत सारी पेंसिल है तो समूह कहलाए पेंसिलों का समूह, तो ये समूहवाचक कहलाता है। जैसे बच्चों आगे दिया गया है, निम्नलिखित वाक्यों में उचित संज्ञा के उदाहरण है। मॉल में बहुत भीड़ है, अंगूर का गुच्छा, अंगूर एक होता है नहीं, अंगूर का गुच्छा होता है, तो ये समूहवाचक कहलाता है। फिर है द्रव्यवाचक। परिभाषा, जो शब्द किसी ठोस तरल पदार्थ, धातु, अधातु या द्रव्य का बोध करते हैं। तरल, ठोस, तरल भी आता है, पदार्थ, धातु, अधातु, ये द्रव्यवाचक संज्ञा कहलाते हैं। द्रव्यवाचक संज्ञा ढेर के रूप में नाप या तोली जाती है, अगणनीय है। जैसे देखो बच्चों, द्रव में क्या लिक्विड आता है, नॉन लिक्विड भी आता है, धातु अधातु भी आती है। जैसे उदाहरण देख के हम समझते हैं। हमें रोजाना फल खाने चाहिए, कितने फल खाने चाहिए ये नहीं बताया, फल खाने चाहिए। मुझे पानी पीना है, पानी की कोई लिमिट नहीं होती है। उसे बाजार से सब्जी लेकर आओ, ऐसे नहीं बोला कि एक किलो दो किलो नहीं, सब्जी लेकर आओ, मतलब अगणनीय, मतलब उसको गिना नहीं जा सके, मतलब उसका कोई फिक्स भाव ना हो, उसको क्या बोलते हैं हम, उसको हम बोलते हैं द्रव्यवाचक संज्ञा। देखो आगे दिया गया है, पहले वाक्य में फल शब्द हमें एक द्रव्य का बोध करा रहा है, अतः फल एक द्रव्यवाचक संज्ञा है। दूसरे वाक्य में पानी शब्द हमें एक द्रव्य बोध का करा रहा है, अतः पानी एक द्रव्यवाचक संज्ञा है। तीसरे वाक्य में सब्जी शब्द हमें एक द्रव्य का बोध करा रहा है, अतः सब्जी एक द्रव्यवाचक संज्ञा है। फिर है भाववाचक संज्ञा। जिस संज्ञा शब्द से किसी व्यक्ति, पशु आदि गुण, दशा, अवस्था आदि का बोध होता है उसे भाववाचक संज्ञा कहते हैं। कोई दादाजी होते हैं वो बूढ़े होते हैं तो हम क्या वे बूढ़े हैं, क्यों? उनको देख के हमको पता चलता है। कोई छोटी लड़की है दस साल की तो हम क्या छोटी लड़की है, क्यों? उसको देख के पता चलता है वो अवस्था है उसकी। मिठाई, मिठाई को देखते हैं हम भले उसको खाए नहीं तो भी हमको पता चल जाता है कि मिठाई मीठी है, है ना। चौड़ाई, तो चौड़ाई को भी ऐसे होता है। तो बच्चे ये हमने आज संज्ञा का टॉपिक पढ़ा। संज्ञा किसे कहते हैं, संज्ञा के कितने प्रकार है, ये सभी हमने आज पढ़ा। आपको पता चला कैसे क्या होता है। जैसे बच्चा खिलौने से खेलता है तो इसमें संज्ञा क्या हो सकती है, बच्चा और क्या कर रहा है, खिलौने से खेल रहा है, मतलब खिलौने, तो ये संज्ञा कहलाती है। कुतुब मीनार दिल्ली में है, तो इसमें संज्ञा क्या आएगी, कुतुब मीनार और दिल्ली दोनों। दादाजी को हरियाली पसंद है तो दादा दादाजी और हरियाली दोनों क्या कहलाएगा, संज्ञा कहलाएगा। तो बच्चों आप ये वीडियो को देखना, समझना और अपने हिंदी में व्याकरण की किताब बनाई होगी व्याकरण की नोटबुक बनाई, उसमें आप ये लिखना, ओके? वीडियो को देख के लिखना, समझने और लिखने में प्रॉब्लम हो तो मैं इसके साथ इसकी पीडीएफ भेजूँगी। पीडीएफ में देख के लिख लेना, ओके बच्चों? Bye bye.